गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं और वह है nobel prize. और nobel prize एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको currentaffairs भी है और इसमें आपको कह सकते हैं कि हिस्ट्री भी है, क्योंकि जब हम लोग इसको हिस्ट्री को पढ़ेंगे यानी ये कब शुरुआत हुई थी, किसको किसको मिला है, और सबको हम लोग ट्रिक्स याद करेंगे, यानी जो भी भारत में अब तक मिल चुका है या दो व्यक्ति को मिल चुका है या दो हज़ार इक्कीस में जितने व्यक्तियों को मिला है उन सबको हम लोग trick के साथ याद करेंगे और trick देखने के बाद आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें हम टोटल चीज़ को जानने वाले हैं nobel prize के बारे में। तो nobel prize की अगर बात की जाए तो यह दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है, यानी ये पुरस्कार अगर जिस व्यक्ति को मिल गया, आप समझ लीजिए अपने क्षेत्र में सबसे बड़ा मुकाम हासिल कर लिए, इससे बड़ा कोई पुरस्कार नहीं है। तो यह दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार है नोबेल पुरस्कार, जो मानव जाति के कल्याण में उत्कृष्ट योगदान देने वाले व्यक्ति को दिया जाता है नोबेल पुरस्कार। नोबेल पुरस्कार की अगर बात की जाए तो नोबेल पुरस्कार प्रत्येक वर्ष दिया जाता है और यह अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि के अवसर पर ही दिया जाता है, जो 10 दिसंबर को इनका पुण्यतिथि मनाया जाता है, उसी दिन इसका वितरण किया जाता है। तो अभी चल रहा है अक्टूबर, यानी अक्टूबर में इसकी घोषणा होती है और ये जाकर दिसंबर में फिर ये जाके मिलती है। तो यहाँ पे अगर अल्फ्रेड नोबेल की बात की जाए तो अल्फ्रेड नोबेल के बारे में भी हम कुछ जान लेते हैं। अल्फ्रेड नोबेल की बात की जाए तो इनका जन्म हुआ था 21 अक्टूबर 1833 को और स्वीडन के राजधानी स्टॉकहोम में उनका जन्म हुआ था। और इनका एक महत्वपूर्ण आविष्कार भी किए थे जो बहुत फेमस है, सभी को मालूम होगा, वो डायनामाइट। डायनामाइट का आविष्कार किए थे अल्फ्रेड नोबेल ने अठारह सौ सड़सठ में और इनकी मृत्यु हो गई थी अठारह सौ छियानवे में। जब इनकी मृत्यु हो गई तो इन्होंने अपना एक वसीयतनामा लिखा था। इनके पास कोई एक भी पुत्र इनका नहीं था, तो अल्फ्रेड नोबेल के पास एक भी पुत्र या पुत्री नहीं था, यानी इनको कोई संतान नहीं था। तो इनके पास जितनी भी संपत्ति थी उनमें से किसी न किसी को देना था, इसलिए इन्होंने एक वसीयतनामा तैयार किया और लिखा कि मेरे पास जितनी भी संपत्ति है उसका उसका चौरानवे परसेंट जो हिस्सा है उसको कहीं एक जगह जमा कर दिया जाए और उससे जितने भी ब्याज मिलेगा प्रत्येक साल उसी से ये पुरस्कार बांटा जाए, वितरण किया जाए। ये अपनी वसीयतनामा में लिखकर ये मर गए। फिर इन सभी पैसों को एक फाउंडेशन द्वारा एक बैंक में जमा किया गया और, और उसी पैसे के ब्याज से यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष दिया जाता है 10 दिसंबर को। तो इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। तो nobel prize को बांटने के लिए एक सबसे पहले एक फाउंडेशन की स्थापना की गई, यानी एक संस्था बनाया गया और उसका नाम रखा गया नोबेल फाउंडेशन, और इसकी स्थापना हुई 19 जून 1900 को। और जब स्थापना हो गई 1900 में तो 1901 से ये बांटा जाना शुरू हो गया। तो 1901 में शुरुआत हुआ था बांटना, लेकिन नोबेल फाउंडेशन की स्थापना हो गई थी 29 जून 1900 ईस्वी को।
अब जब यह फाउंडेशन बन गया तो इस फाउंडेशन ने चार संस्था स्थापित की जो यह चयन करेगा कि हाँ ये किसको किसको मिलेगा। और वह चार संस्था कौन कौन थी, तो एक थी करोलिंस्का संस्थान जो मेडिसिन के क्षेत्र में देती है, और दूसरा था स्वीडिश एकेडमी जो साहित्य के क्षेत्र में देती है, और एक है नॉर्वेजियन नोबेल समिति जो शांति के क्षेत्र में व्यक्तियों का चयन करती है, और एक है royal Swedish academy of sciences जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और इकोनॉमिक्स यानी ये तीन क्षेत्रों में पुरस्कार पाने वाले व्यक्तियों का चयन करती है। तो ये चार संस्था याद रखिएगा वह किस, और इस पुरस्कार की शुरुआत 1901 में हुई थी। चलते हैं आगे, और यह नोबेल पुरस्कार की अगर बात की जाए तो यह क्षेत्रों बांटा गया है, यानी किस क्षेत्र में दिया जाएगा। जब अल्फ्रेड नोबेल मरे थे तो उन्होंने अपने वसीयतनामा में जिक्र किया था पांच क्षेत्रों का, लेकिन इसको छः क्षेत्रों में दिया जाता है, तो एक क्षेत्र बढ़ाया गया था, वह कब बढ़ाया था उसकी भी हम चर्चा करेंगे। तो जब अल्फ्रेड नोबेल मरे थे तो उन्होंने ये पांच जो क्षेत्र था उनको ही अपना चर्चा किए थे अपने वसीयतनामा में कि इन्हीं क्षेत्रों में दिया जाएगा, लेकिन इसमें छः क्षेत्र बढ़ाया गया अर्थशास्त्र का, और अर्थशास्त्र का जो बढ़ाया गया था वह बढ़ाया गया था उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, और बाकी जो शुरुआत हुई थी वह उन्नीस सौ एक में ही हो गई थी, ये बाकी पाँचों। और इस पांच जो क्षेत्र है शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा और अर्थशास्त्र को बाद में जोड़ा गया था। और यहाँ पे एक बात और याद आपको रखना है, ये जितना भी छः पुरस्कार है उसमें से एक को छोड़कर, यानी शांति पुरस्कार को छोड़कर, यानी शांति में जो नोबेल मिलता है उसको छोड़कर ये बाकी जो पुरस्कार है पांच वो दिया जाता है स्टॉकहोम में, और ये शांति वाला जो है वह दिया जाता है ओस्लो में जो नॉर्वे की राजधानी है। और इसमें एक बात और है कि जो शांति का जो नोबेल है वह शांति का नोबेल कौन देता है, तो वह देते हैं चेयरमैन द्वारा, यानी जो कमेटी चुनती है उसमें जो एक मुखिया रहता है वह देता है शांति का पुरस्कार। बाकी अगर पुरस्कार की बात की जाए शांति को छोड़कर तो वह जो देती है स्वीडन के राजा द्वारा दिया जाता है बाकी के पुरस्कार को, यानी शांति को छोड़कर। और यह पुरस्कार एक क्षेत्र में मैक्सिमम तीन लोगों को दिया जा सकता है, यानी आप मान लीजिए अगर चिकित्सा है, चिकित्सा में अगर मैक्सिमम की बात की जाए तो इसमें केवल तीन ही मिल सकता है, या किसी भी क्षेत्र हो, यानी कोई भी एक जो विशेष इसमें क्षेत्र है इसमें से कोई भी जो पुरस्कार है कम से कम एक व्यक्ति को और ज़्यादा से ज़्यादा तीन व्यक्तियों को दिया जाता है। अगर इसमें बंटवारा किया जाए पैसों की, अगर एक आदमी जीता है पुरस्कार तो उसको जितना पैसा मिलता है टोटल उसको मिलेगा, अगर दो आदमी जीतेगा तो उसको हाफ हाफ कर देती है, और इसमें तीन आदमी जीतता है तो यह कमेटी के ऊपर निर्भर करता है कि पहले वो कितना मिलेगा, सेकंड वाले को कितना मिलेगा और थर्ड वाले को कितना मिलेगा, ये कमेटी के ऊपर निर्भर करता है। चलते हैं हम लोग आगे। आगे अगर बात की तो पुरस्कार की राशि की अगर बात की जाए तो राशि इसमें जो है इसमें 10 लाख स्वीडिश क्रोनर है, ये प्रत्येक साल घटता बढ़ता है, तो आप इसको अप्रॉक्स लेकर चलिएगा। उसके बाद इसको बंटवारा को लेकर हम लोग जान लिए, अगर पहला मिलेगा तो मानिए 10 लाख मिल रहा है तो इसको 10 लाख मिल गया, अगर दो व्यक्ति को मिल रहा है इसमें तो इसको 5-5 लाख मिल जाएगा, और तीसरा व्यक्ति जब इसमें आ जाता है तीन व्यक्ति, तो वह कमेटी पर निर्भर करता है, वह जिसको चाहे उतना दे सकती है। मानिए अगर पहले को अगर दे दी छः तो यह अगर बच गया, यहाँ पे दो दे सकती है आठ, और फिर इसको भी दे सकती है, वह कमेटी के ऊपर निर्भर करती है, यह कम या ज़्यादा कमेटी के ऊपर निर्भर करता है।
उसके बाद अगर बात करें हम तो मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता की बात कर लेते हैं, क्योंकि उन्नीस सौ चौहत्तर के बाद इसमें एक चेंज किया गया और यहाँ से उन्नीस सौ चौहत्तर से केवल जीवित लोगों को ही यह पुरस्कार मिलता है। तो इसके पहले यानी 1901 से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर के पहले बात की जाए तो दो व्यक्तियों को दिया गया था मरणोपरांत। उसमें पहला थे एरिक एक्सेल कार्ल फल्ड्स और दूसरे थे डैग हैमरशोल्ड। तो ये दो व्यक्ति हैं, ये आप दोनों व्यक्ति का नाम जान सकते हैं। उसके बाद उन्नीस सौ चौहत्तर से केवल जीवित लोगों को दिया जाता है। और इसमें एक बात और है कि अभी जो घोषणा हो रहा है अभी अक्टूबर में, मानिए अगर घोषणा हो गया किसी व्यक्ति का नाम ने घोषित कर दिया कि हाँ इसको मिलने वाला है, जब यह घोषित हो गया कि ठीक है मिलेगा, यानी घोषणा से लेकर वितरण के बीच में अगर कोई व्यक्ति मर जाता है, डेथ हो जाता है, तो भी उसको मिलेगा। घोषणा के पहले मर जाता है तो नहीं मिलेगा, लेकिन घोषणा के बाद और वितरण के बीच में अगर कोई व्यक्ति का डेथ हो जाता है तो फिर भी उसको मरणोपरांत ही नोबेल पुरस्कार मिलता है। ये इसमें चेंज हुआ है। उसके बाद हम बात करेंगे सबसे कम और ज़्यादा उम्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले व्यक्तियों के बारे में। तो सबसे कम उम्र में अब तक अगर बात की जाए तो मलाला यूसुफजई को मिला है nobel prize, और वो मिला है शांति के क्षेत्र में, जो मिला था 2014 में। और इनकी उम्र की बात की जाए तो वह सत्रह वर्ष की जब इनकी आयु थी तो यह nobel prize प्राप्त कर ली थी। उसके बाद सबसे ज़्यादा उम्र में अगर बात की जाए तो यह मिला था उन्नीस सौ छियानवे में, और व्यक्ति का नाम था आर्थर अस्किन। आर्थर अस्किन को मिला था उन्नीस सौ छियानवे में, और इनका उम्र भी हो गया था छियानवे वर्ष। तो छियानवे वर्ष की आयु में उन्नीस सौ छियानवे में आर्थर अस्किन को सबसे ज़्यादा उम्र वाले व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार मिला था। उसके बाद है दो बार नोबेल पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति। दो बार nobel prize पाने वाले व्यक्ति कौन कौन है उसको भी देख लेते हैं, हम इसको trick से याद करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इनका नाम जान लेते हैं कि कौन कौन है। तो पहली है मैडम क्यूरी, उसके बाद है जॉन बार्डिन, उसके बाद है लीनस पॉलिंग, उसके बाद है फ्रेडरिक सेंगर। हम इसको trick से देखिए कैसे याद कर लेते हैं। trick है हमारा क्या, मैडम जॉन लीनस की फ्रेंड है। जो मैडम है वह जॉन लीनस की फ्रेंड है, इतना आपको याद रखना है। एक दो बार बोल लेना है या आपको एक कॉपी पर लिख लेना है। मैडम जॉन लीनस की फ्रेंड है, ठीक है। जैसे राम सीता की फ्रेंड है, ऐसे आप जैसे बनाते हैं, आप ऐसे भी एक सेंटेंस बना लीजिए, मैडम जॉन लीनस की फ्रेंड है। देखिए कैसे याद होता है। यहाँ पे हम लोग लिख भी दिए हैं मैडम जॉन लीनस की फ्रेंड है। तो मैडम से याद रखेंगे मैडम क्यूरी, जॉन से याद रखेंगे जॉन बार्डिन, लीनस से याद रखेंगे लीनस पॉलिंग और फ्रेंड से याद रखेंगे फ्रेडरिक सेंगर। ऐसे आपको चारों याद हो जाएगा। और यहाँ पे जितने भी विजेता है उन सभी को किस क्षेत्र में किस चीज़ के लिए और यहाँ पे कब मिला है उनकी भी चर्चा है। जैसे मैडम क्यूरी की अगर बात करें तो सबसे पहले इनको मिला था भौतिकी में रेडियो सक्रियता की खोज के लिए 1903 में, और फिर इनको रसायन में मिला था रेडियम की खोज के लिए, वो भी मिला था उन्नीस सौ ग्यारह में। उसके बाद जॉन बार्डिन की बात करें तो इनको तो इनको भौतिकी के क्षेत्र में दोनों मिला है, एक ट्रांजिस्टर की खोज के लिए, उसके बाद एक अतिचालकता का सिद्धांत देने के लिए। उस, उसके बाद लीनस पॉलिंग की बात की जाए तो इनको एक रसायन में और इनको एक शांति में मिला है। रसायन में अगर बात की जाए तो इनको रासायनिक बंध से संबंधित खोज के लिए मिला था। और बात की जाए फ्रेडरिक सेंगर की तो इनको दोनों रसायन में मिला है।
एक मिला था इंसुलिन और प्रोटीन की संरचना के लिए और दूसरा मिला था डीएनए से संबंधित खोज के लिए। तो आप इन सभी को पीडीएफ के माध्यम से याद कर लीजिएगा, हम आपको पीडीएफ भेज देंगे टेलीग्राम पर, आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम पर सर्च कीजिएगा Student Jailkhana. उसके बाद हम लोग नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भारतीय की अगर बात की जाए तो इसको भी हम लोग trick से देख लेते हैं। अभी तक बात की जाए भारत में तो भारत में दस व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार मिल चुका है और इन सबको हम लोग trick से देखेंगे। trick देखने के बाद आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग इसको नाम जान लेते हैं कि कौन कौन से थे, ताकि आपको नाम जाने जाने से trick आसानी से याद हो जाएगा। तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था भारत में, और भी सबसे पहली बार मिला था 1913 में साहित्य के क्षेत्र में। उसके बाद है चंद्रशेखर वेंकटरमन, जिनको मिला था 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में। उसके बाद कैलाश सत्यार्थी को मिला था 2014 में शांति के क्षेत्र में। उसके बाद हरगोविंद खुराना को मिला है उन्नीस सौ अड़सठ में मेडिसिन के क्षेत्र में। उसके बाद है वी एस नायपॉल, जिनको मिला था 2001 में। और फिर उसके बाद मदर टेरेसा को मिला था उन्नीस सौ उनासी में। फिर चंद्रशेखर को मिला था उन्नीस सौ तिरासी में। और फिर अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे में। और रामकृष्णन को 2009 में। और अभिजीत बनर्जी को 2019 में इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में। अब हम लोग इसको trick से देखिए कैसे याद कर लेते हैं एक मिनट में। trick है रविचंद्र का हर नया मैच आराम से जीतोगे। रविचंद्र जानते होंगे, रविचंद्र अश्विन। रविचंद्र के बारे में है कि रविचंद्र का हर नया मैच आराम से जीतोगे। बस आपको इस सेंटेंस याद रखना है कि रविचंद्र का हर नया मैच आराम से जीतोगे। तो देखिए हम इसको यूज करते हैं। यहाँ पे देखिए लिख दिया गया है, यहाँ पे सब लिखा हुआ है कि रविचंद्र का हर नया मैच आराम से जीतोगे, बस इसी से बन जाएगा। रवि से हम लोग याद रखेंगे रविंद्रनाथ टैगोर, फिर चंद्र से याद रखेंगे चंद्रशेखर वेंकटरमन, का से हम लोग याद रखेंगे कैलाश सत्यार्थी, हर से याद रखेंगे हरगोविंद खुराना, नया से बात करेंगे यहाँ पे नायपॉल, मैं से याद रखेंगे मदर टेरेसा और च से याद रखेंगे चंद्रशेखर। उसके बाद आराम में हम बात करें तो आ से याद रखेंगे अमर्त्य सेन, राम से याद रखेंगे रमा कृष्णन, फिर जीतो से याद रख रखेंगे हम लोग जीतो यानी जीत यानी अभिजीत। तो आपको ये दस है याद हो गया होगा, रविचंद्र का हर नया मैच आराम से जीतोगे। तो trick आपको अच्छा लगा, याद हो गया तो जरूर वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताइए। उसके बाद हम लोग यहाँ पे महत्वपूर्ण व्यक्ति की बात कर लेते हैं जिनको ये पुरस्कार दिया गया है और ये क्वेश्चन पूछता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले मैडम क्यूरी की। मैडम क्यूरी की बात की जाए तो इनका खानदान में अगर बात की जाए तो सभी को मिल चुका है लगभग ये nobel prize. सबसे पहले मैडम क्यूरी को मिला था, यानी इनके पति और पत्नी, इनके पति थे पियरी क्यूरी, इन दोनों को 1903 में भौतिकी के लिए रेडियो एक्टिविटी खोज के लिए दिया गया था। फिर इनके एक बेटी थी जिसका नाम था आईजे क्यूरी, आईजे क्यूरी और फिर आईजे क्यूरी के पति थे फ्रेडरिक क्यूरी, इनको भी 1935 में रसायन के लिए आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी के लिए मिला। तो इनको देखिए मैडम क्यूरी की बात की तो इनको पति को भी मिला, इनको बेटी को भी मिला और इनके दामाद को भी मिला। और दूसरे महत्वपूर्ण व्यक्ति की बात की जाए तो यहाँ पे है मलाला यूसुफजई, जो आपके पड़ोसी देश पाकिस्तान की है। और इनका जन्म की बात की है तो इनका जन्म हुआ था 12 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को और ये सबसे कम उम्र में nobel prize पाने वाली व्यक्ति है।
उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, nobel prize 2021 विनर लिस्ट। और इन सबसे क्वेश्चन आपके कोई भी एग्जाम हो 2022 तक पूछेगा ही पूछेगा, तो आपको यहाँ पे रटना नहीं है, याद करना है। एक बार आप देख लिए आपको याद हो जाएगा। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। सबसे पहले nobel prize की हम बात करेंगे साहित्य के बारे में, कि साहित्य के बारे में किनको मिला है यह पुरस्कार, और देखिए कैसे आपको याद हो जाता है। तो सबसे पहले हम साहित्य की में अगर बात करें तो यहाँ पे साहित्य में nobel prize मिला है अब्दुल रजाक गुरनाह को। याद कैसे रहेगा? साहित्य, अगर साहित्य की बात करें तो, तो साहित्य मतलब कहानी, और कहानी उन्हीं की होती है यानी राजा महाराजाओं की। पहले के ज़माने में कहानी कथा जो भी होती थी वो राजा महाराजाओं के ही में होती थी। तो यहाँ पे साहित्य का मतलब होता ही है कहानी, और कहानी किसकी कही जाती है? राजा और महाराजा की। तो यहाँ पे कौन राजा है? अब्दुल राजा। याद रखिएगा अब्दुल राजा है, इन्हीं को मिला है साहित्य में nobel prize. तो अब्दुल रजाक से याद हो गया होगा आपको। यहाँ पे पकड़ना है राजा और राजा की कहानी यानी साहित्य। और अब्दुल रजाक की यहाँ पे बात की जाए तो ये जंजीबार यानी तंजानिया के रहने वाले हैं, और इनकी एक उपन्यास थी जो बहुत ही फेमस है, जिसको उन्नीस सौ चौरानवे में बुकर प्राइज भी मिल चुका है, और, और उस उपन्यास का नाम है पैराडाइज। तो ये भी आप याद रखिएगा। उसके बाद हम चलते हैं आगे चिकित्सा के क्षेत्र में। चिकित्सा यानी मेडिसिन, इसमें किनको मिला है nobel prize? तो इनमें दो व्यक्तियों को मिला है। पहला है डेविड जूलियस और, और दूसरे हैं अर्देम पटापाउटियम। याद आपको देखिए कैसे आपको हो जाएगा। एक व्यक्ति यहाँ पे है लड़का, याद रखिए, और एक लड़की है। लड़की का नाम क्या है? जूली। याद रखिएगा लड़की का नाम है जूली, और यह लड़का है, इसको इससे प्यार हो गया है। तो ये जाता है एक डॉक्टर के पास। डॉक्टर के पास जाता है तो बोलता है ऐसी मेडिसिन हमको दीजिए कि जूली को पटा पाऊँ। बस याद रखना है आपको, जूली को पटा पाऊँ यानी जूली को पटा पाऊँ ऐसी दवा दीजिए। तो ये मैडम इसको दवा देती है। यहीं पे आपको trick छिपा हुआ है, जूली को पटा पाऊ। जूली से हम लोग याद रखेंगे जूलियस, और पटा पाऊ से याद देखिए यहाँ पे खुद है पटा पाऊ, तो जूली को पटा पाऊ याद हो गया होगा। चलते हैं हम लोग आगे। आगे देखें तो आगे हैं भौतिकी में nobel prize किनको किनको मिला है। तो यहाँ पे आपको केवल देखना है कैसे आपको याद हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग एक बार नाम पढ़ लेते हैं। नाम है क्लॉस हैसलमैन, उसके बाद है जियोर्जियो प्रेसिक, उसके बाद है और तीसरा है सेक्यूरो मानेबे। देखिए हम लोग इसको कैसे याद करते हैं। भौतिकी की बात करें यानी फिजिक्स, फिजिक्स यानी फिजिकल। आपका फिजिकल कब मजबूत होगा? आपका फिजिकल की अगर बात की है तो आपको पर डे उसके लिए क्लास करना पड़ेगा। एक दो तीन दिन की चीज़ नहीं है। जो बॉडी बिल्डर है जाके उनसे पूछिए कि उसके लिए क्लास करना पड़ता है। फिर आप एक अच्छे लाइफ जियोगे, फिर अपने लाइफ को एक सिक्योर कर पाओगे कि हाँ हम लोग, हमारा फिजिकल ठीक है। तो फिजिकल आपका ठीक रहने के लिए आपको सबसे पहले क्लास करना पड़ेगा, तभी आपका फिजिकल अच्छा रहेगा, सिक्योर होइएगा कि हाँ मेरा फिजिकल ठीक है, तभी आप लंबे समय तक अच्छे से जियोगे। याद रखिएगा फिजिकल मजबूत होने के लिए आपको क्लास करना पड़ेगा।
यानी फिजिकल के लिए जब क्लास कीजिएगा तभी आप सिक्योर रहिएगा कि हम अच्छे लाइफ के जिएंगे यानी जियोगे। तो याद रखिएगा क्लास जियो जियो और सिक्योरो। उसके बाद हम लोग याद रखेंगे अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार विजेता। अर्थशास्त्र में किनको किनको मिला है, आइए हम लोग इसको देख लेते हैं। अर्थशास्त्र की बात किए तो इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र आते ही आपको दिमाग में आएगा धन, धन दौलत, इसी से हम लोग trick बैठाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसको नाम जान लेते हैं। तो मिला है David Card, Joshua D Angrist और दूसरे हैं गुड्स इम्बेंस। देखिए याद कैसे होता है। अर्थशास्त्र की बात करें यानी धन दौलत, आपको धन जब हो जाएगा तो क्या चीज़ से निकालते हैं पैसा? डेबिट कार्ड से। तो डेबिट कार्ड हो गया, डेबिट कार्ड रहेगा तभी तो धन निकलेगा। जब आपके पास धन निकलेगा तभी तो आपके ऊर्जा रहेगा यानी जोश रहेगा किसी भी सामान को खरीदने के लिए, कोई भी गुड्स को खरीदने के लिए। तो यहाँ पे गुड्स भी हो गया है। तो डेबिट कार्ड से आप पैसा निकालिए, उसके बाद आपके अंदर जोश भर जाएगा तो जोशुआ हो जाएगा। फिर उसके बाद जब जोश आ गया, आपके पास पैसा आ गया, तो फिर आप सामान खरीदिए, गुड्स खरीदिए, हो गया। David Card, Joshua D Angrist और गुड्स इम्बेंस। याद हो गया होगा, याद हो गया तो आप जरूर कमेंट करके बताइए। उसके बाद हम लोग याद रखेंगे शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार विजेता। शांति में अगर बात की तो दो लोगों को मिला है, एक है दमित्री मुराटाव और दूसरे हैं मारिया रेस्सा। यहाँ पे देखिए हम लोग कैसे याद रखेंगे। आपको शांति कब मिलेगा? अगर आप बेचैन हैं, आप चाहते हैं शांति, तो आप शांति कैसे मिलेगा ये सोचिए। शांति करने के लिए आप कितने भी घबराए हैं, अपने अगर प्यारे दोस्तों के पास जाते हैं तो आपको वो सुझाव देगा, आपको शांति मिल जाता है। यहाँ पे याद रखेंगे दमित्री यानी मित्री के पास जाना पड़ेगा। अगर दूसरे शांति की अगर बात की जाए तो आपको मित्र के पास नहीं जाकर अगर इनेमी के पास जाते हैं यानी आप दुश्मन के पास जाते हैं तो दुश्मन से शांति कैसे मिलेगा? जब तक आप लड़िएगा नहीं, जब तक आप उसको मारिएगा नहीं, तो मारिए से यही याद रखिए, तो मारिया से याद रखिए मारिया रेस्सा। दुश्मन है, जब तक उसको आप मारिएगा नहीं, गुस्सा नहीं निकालिए, तब तक आपको शांति नहीं मिलेगा। और ऐसे भी आपको शांति नहीं मिला तो अपने दोस्त के पास जाइए, अच्छे दोस्त के पास जाइए, बैठिए, आपको शांति मिल जाएगा। तो आपको याद हो गया होगा शांति के क्षेत्र में दमित्री मुराटाव और मारिया रेस्सा। यहाँ पे रटना नहीं है, आप अगर इनको एक या दो बार देख लेते हैं, जब आप ऑप्शन में देखिएगा, जब नाम ही पढ़िएगा तो आपको फील हो जाएगा और डायरेक्ट आप टिक करके आइएगा सही सही। उसके बाद हम चलते हैं आगे। आगे हम लोग याद रखेंगे रसायन के क्षेत्र में यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में, और यह आखिरी यानी ये छठा है। इसमें अगर बात की जाए नोबेल पुरस्कार विजेता की तो, तो इनमें भी दो व्यक्तियों को मिला है, एक है बेंजामिन लिस्ट और दूसरे हैं डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन। यहाँ पे देखिए इसको कैसे याद हम लोग याद करते हैं। अगर केमिस्ट्री की बात की जाए यानी रसायन की बात की जाए तो उसमें अगर हम एक लिस्ट बनाएं उसके सूत्रों की या उसके रसायनों की, तो उसमें सबसे पहला आता है बेंजीन। चाहे आपके पास अगर कितने भी याद कर लिए थे, अगर आपने इंटर किए थे पिछले साल या कितने दिनों हो गया है, अगर आप लिस्ट तैयार कीजिए अभी आप रसायन का बना के, तो आपको बेंजीन का फार्मूला याद होगा, आपको डायरेक्ट याद होगा ऐसे कि हाँ बेंजीन ऐसे ऐसे बनता है। तो एक तो हो गया बेंजीन, यानी आपको बेंजीन आपको लिस्ट में मिलेगा ही मिलेगा, तो बेंजीन मिलेगा यानी बेंजीन का मिलन याद रखिएगा, बेंजामिल और मैकमिलन। तो याद हो गया होगा केमिस्ट्री में भी। और यहाँ पे आपको अच्छा लगा वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और यहाँ पे कमेंट करके ज़रूर बताइए। हाँ, अगर आपको इससे अच्छा trick बनता है तो आप कमेंट में करके आपको बता सकते हैं। आपको इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी रहूँगा। वीडियो को यहीं पे ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद।